Good morning students, myself Chanmira Kabir, your LKG teacher from Tanahil Shuliam School. So students, आज हम सिखेंगे standing line. Students, आपको पता है lines कितनी सारे tips के होती है? Standing line, slipping line, slanting line, उसमें से आज हम सिखेंगे standing line. So students, take out your math CW and open this book and turn your face. Page number 3, जिसमें है standing line. So students, आपको पता है कुन सी picture से? यह है umbrella, और umbrella आपको यूस करते हैं? Yes, rainy season में. So यह umbrella के चो stick है, वो होती है, बिल्कुल straight, मतलब की straight. So इसको हम joint करेंगे, तो हो जाए भी standing line. So हम इसको joint करते हैं. अप से, डाउन. यह हो गई हमारी umbrella complete और हो गई standing line. Once again, वाहाँ से start करना है? Yes. Thus, अप से, डाउन. अम रेला इस, काप्लिट. Next, यह box में अब हम सारे dots को joint करके standing line बनायें. अप से, डाउन. और इसको हम अप से, ट्रैस करेंगे, बिल्कूल इस ट्रैइट, तो हो जाए दे हमारी standing line. फिर इसको भी joint करेंगे, और इस dots को भी हम joint करेंगे. आपको बिल्कूल भी यह ज्यान अपना है, कि हमारी जो line में, वो box के बहार नीच आने चाहिए, और box के ज्यादा अंदर भी नहीं लेनी चाहिए. बिल्कूल उपर से touch होनी चाहिए, और नीचे से touch होनी चाहिए. So, हम यह dot को up joint करेंगे. उपर के dot को नीचे के dot के साथ बिल्कूल ही straight joint करना है. तो हो जाएगी standing line. अप से down, अप से down, यह हो गए हमारी standing line. फिर, फिर से incline करेंगे, अप से down, standing line. अप dot से down dot का हम इसको joint करेंगे. कहां पर joint करेंगे? अप dot से down dot. जॉइन. और फिर से हम करेंगे, बिल्कूल ही straight. So students, यह हो गई हमारी standing line. अब इसी तरह से आपको घर पे भी इसी standing line बनानी हो. और अपने वर्ट को enjoy करना है. Thank you.